हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हो आप सब? आई होप सब अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आज की वीडियो में। तो आज की जो वीडियो रहेगी ये रहेगी PM ग्राम आवास योजना 2024 के रिगार्डिंग। तो फ्रेंड्स, मेन जो बात कहने की है इसमें मैं बता दूं आपको, जो पीएम ग्राम आवास योजना के जो थ्रू आपको ग्रांट की राशि मिलती है वो राशि हिमाचल में या अन्य राज्यों में मिलना स्टार्ट हो गई है। तो इसके लिए जो इन्होंने न्यू कंडीशन रखी है, जो मतलब जब आप बैंक अकाउंट वगैरह देते हो इसके साथ, तो उन्होंने इस बार एक न्यू फॉर्म इसके साथ इंक्लूड किया है। वो कौन सा फॉर्म रहेगा, उसको कैसे फिल करना है और कैसे आपने उसको जाके अपने पंचायत भवन में जाके सबमिट करवाना है, ताकि आपके बैंक अकाउंट में जो पीएम ग्राम आवास योजना के थ्रू आपको राशि मिलती है वो आपके अकाउंट में आ सके। तो सारी वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा, आपको फुल इन्फॉर्मेशन दूंगा। तो मैंने वीडियो को ध्यान से देखना है, किसी ने वीडियो को स्किप नहीं करना है। तो चलिए चलते हैं फ्रेंड्स इन्फॉर्मेशन पे। तो पहले तो मैं आपको जो न्यूज़ बता दूं, जो इसके रिगार्डिंग न्यूज़ आई थी, PM ग्राम आवास योजना के तहत देश में बनेंगे दो करोड़ घर। नेक्स्ट इसमें बताया गया है, प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के तहत अगले पाँच साल में पूरे देश को दो करोड़ और घर बनाने का लक्ष्य रखा गया है। केंद्र सरकार ने प्रधानमंत्री ग्राम आवास योजना ग्रामीण दो हज़ार उनतीस तक बढ़ा दी है। दो करोड़ और घरों के निर्माण में लगभग दस करोड़ लोगों को लाभ होने की उम्मीद है। इस स्वीकृति से सभी बेघर और जिनशीर्ष और कच्चे घरों में रहने वाले लोगों को सभी बुनियादी सुविधाओं के साथ अच्छी गुणवत्ता सुरक्षित घर बनाने की सुविधा मिलेगी। तो फ्रेंड्स, ये थी न्यूज़। अब मैं आपको जो फॉर्म बताता हूँ जो इसके साथ आपको लगाना ही पड़ेगा, जो क्योंकि आपको जो पैसे वो बैंक अकाउंट में ही आएंगे। तो इसके लिए आपको जो फॉर्म ज़रूरी है मैं आपको वो बताता हूँ। तो फ्रेंड्स, जिस देखते हैं आप ये फॉर्म आपके जो आपको ग्रांट की राशि मिलेगी, बैंक वेरिफिकेशन के लिए आपको ये फॉर्म लगाना पड़ेगा। तो इस फॉर्म का नाम रहेगा consent form for Aadhaar seeding and authentication. तो ये जो फॉर्म है आपने फिलअप करके बैंक में लेके जाना है और बैंक वाले आपको एक रसीद देंगे, वो जाके आपने अपने पंचायत घर में देनी है, जिस जो डॉक्यूमेंट आपके गवर्नमेंट को दो जाएंगे, जहाँ से आपको राशि मिलेगी। तो इसके लिए आपको नीचे कैसे फॉर्म को फिलअप करना है, पहले सबसे पहले तो आपके जहाँ पे बैंक का नाम आएगा, उसके बाद ब्रांच कहाँ पे आपका क्या एड्रेस रहेगा वो आएगा। नेक्स्ट नीचे करते हैं तो आपका बैंक अकाउंट नंबर आ जाएगा। उसके बाद सेम वहाँ सेम टू सेम जहाँ पे भी बैंक अकाउंट नंबर भरना है और आपका ब्रांच का नेम आएगा। तो नेक्स्ट यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है non transactional process purpose only as K Y C, इसको आपको टिक नहीं करना है। तो नीचे का ऑप्शन है मैपिंग इट, ये इसको आपको क्लिक करना है, क्योंकि ये ऑप्शन होता है कि आपको जो सरकार के द्वारा सुविधाएं वगैरह मिलनी है उसके लिए आपको इस जो कॉमन कॉलम दिया गया है इसको आपको टिक करना है।
उसके बाद नेक्स्ट जो आपने इसको छोड़ देना है, ये आपके काम का नहीं है। और नेक्स्ट भी आपके जहाँ पे आता है आधार, तो आपने यहाँ पे अपना आधार नंबर भरना है और जो आपके आधार कार्ड में नाम लिखा हुआ है सेम टू सेम नाम आपने यहाँ पे लिखना है। उसके बाद नेक्स्ट आता है नीचे, जहाँ पे आपने योर यहाँ लिखा गया है your faithfully, जहाँ पे जाके आपने अपने सिग्नेचर करने हैं। और नीचे आता है जहाँ पे same to same signature thumb impression of the account holder पर आप यहाँ पे अपने सिग्नेचर कर सकते हो। नीचे सेम टू सेम आपको नेम भरना है, मोबाइल नंबर भरना है और ईमेल आईडी भरनी है। और फ्रेंड्स इसके साथ आपको जो अपना आधार कार्ड है उसको सेल्फ अटेस्टेड करके इस फॉर्म के साथ इंक्लूड करना है। तो नेक्स्ट यहाँ पे आता है, यहाँ पे सेम आपको बैंक अकाउंट नंबर भरना है, आपका नाम भरना है और आपका बैंक का नाम भरना है, ब्रांच का नाम भरना है और अपना आधार नंबर भरना है। नीचे भी आप ब्रांच लिख देंगे, डेट लिख देंगे। और जहाँ पे नीचे का ऑप्शन है बैंक अथॉरिटी का ऑफिशियल, जहाँ पे आपका जो बैंक का मैनेजर रहेगा या बैंक के कोई भी कर्मचारी, वो आपको जहाँ पे सिग्नेचर करके देगा। तो फ्रेंड्स आप जहाँ पे देख रहे हो ये लाइन लगेगी ना, जहाँ से वो आपको ये रसीद फाड़ के देगा। अपने ये रसीद लेके अपने जो पंचायत वगैरह जहाँ से आपके फॉर्म सबमिट होते हैं वहाँ पे जाके अपने ये रसीद दे देनी है। तो ये थी इन्फॉर्मेशन। मैंने सोचा कि आपके तक ये इन्फॉर्मेशन पहुँचाऊँ क्योंकि ये आपके काम की है। जो काफ़ी गरीब बंदे हैं उनको पता नहीं होता कि फॉर्म कैसे भरना है, तो मैंने आज इस पर भी वीडियो एक वीडियो लेके आया। अगर आपको इस वीडियो से थोड़ी इन्फॉर्मेशन मिली है फ्रेंड्स, तो सभी ने वीडियो को लाइक करना है, कमेंट करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।